कितना हैं अंबानी के एंटीलिया का विजली का बिल? सुनकर नहीं होगा याकीन एशिया के सबसे रहीस व्यक्ति और भारत के सबसे बड़े बिजनसमेन और रिलाइंस इंडरस्टीज के मालिक मुकेश अमबानी के घर एंटीलिया की गिंती भारत ही नहीं दुनिया के सबसे महंगे और शान्दार रेजिदेंशल में होता है दुनिया के सबसे अमीर व्यक्तियों में शुमार रिलाइंस इंडरस्टीज के मालिक मुकेश अमबानी का मुंबई स्थित घर एंटीलिया कई वजहों से सुर्कियों में रहता है गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड के अनुसार मुकेश और नीतामबानी का घर दुनिया का सबसे महंगा घर है ऐसे में आम इंसानों के जहन में सवाल जरूर उठता होगा कि कितने अमीर शक्स के आलिशान महल का बिजुली का बिल कितना आता होगा मुकेश अमबानी और नीतामबानी के लिए डिजाइन किये गए एंटीलिया को काफी यूनिक धंक से डिजाइन किया गया है इस सपनों के महल में तीन हैलिपेड, 168 कारों के लिए पार्किंग एरिया, एक स्विविंग पूल, एक स्पा, एक स्वास्त सेवा केंद्र, एक मंदिर, एक रूफ गार्डन, नौ लिफ्ट भी हैं और 50 लोगों के साथ बैठ कर देखने के लिए थ्वेटर भी है एंटीलिया में लगभग 600 लोगों का स्टाफ काम करता है ये बिल्डिंग इतनी उची है कि इसमें हाई टेंशन इलेक्ट्रिकल कनेक्शन दिया गया है रिपोर्ट्स के मताबिक एंटीलिया में अच्छी खासी मातरा में बिजली की खपत होती है माना जाता है कि जितनी बिजली एंटीलिया अकेले खर्च करता है उतने में मुंबई के 7000 मिल्ल क्लास परिवारों के घर रोशन हो सकते हैं इसे साल 2006 में बनाना शुरू किया गया था और ये साल 2010 में बनकर तयार हुआ इसे बनाने में करीब 15000 करोड रुपे का खर्च आया एंटीलिया में काम करने वाले करमचारियों को भी अच्छी खासी तनख्वा मिलती है रिपोर्ट्स में दावा की आगया है कि स्टाफ को देड़ से 2 लाख रुपे महीने की सेलरी दी जाती है अब बात करते हैं एंटीलिया में बिजली का बिल कितना आता है रिपोर्ट्स के मताबिक एंटीलिया में हर महीने बिजली की खपत करीब 6,37,240 यूनिट है यानि एंटीलिया हर महीने बिजली का खर्च औसतन 70 लाख रुपे तक आ जाता है ये राशी जादा भी हो सकती है कहा जाता है कि दुनिया की शायद ही ऐसी कोई सुविदा हो जो एंटीलिया में मौझूद ना हो फिलाल एंटीलिया के बारे में ये जानकारी कैसी लगी है आपको हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करना न भूलें और डेली न्यूज यानि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें